Hello Dosto, तो फिर से हम आ चुके हैं एक नई video के साथ। तो आज हम बात करेंगे कि हम अपने window के जो है update को कैसे हम ऑफ़ कर सकते हैं। तो चाहे आप window 7 यूज़ कर रहे हो या आप window 10 यूज़ कर रहे हो, दोनों में ऐसा होता है कि अगर हमारे window में update आ जाता है तो हम अपने सिस्टम को अगर हम ऑफ़ करते हैं तो उस टाइम में update स्टार्ट हो जाता है और हमारा सिस्टम ऑफ होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगाता है दोस्तों। और अगर हमारे सिस्टम पे update चल रहा है और हमने अपने सिस्टम को फोर्सफुली ऑफ कर दिया तो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम भी जो है करप्ट हो सकता है। तो इस केस में हम अपने window के update को कैसे ऑफ कर सकते हैं या डिसेबल कर सकते हैं दोस्तों। तो चाहे आप window 10 यूज़ कर रहे हो या आप window 7 यूज़ कर रहे हो, दोनों में update ऑफ करने का तरीका एक ही है, तो सेम है update ऑफ करने का तरीका। तो चलिए हम जानते हैं हम अपने window या ऑपरेटिंग सिस्टम के update को कैसे ऑफ कर सकते हैं। तो पहला तो ये है कि हम सिंपली कंट्रोल पैनल पे जाएं। कंट्रोल पैनल पे जाने के बाद में अगर ये देखिए हमारा स्मॉल आइकॉन हम कर देते हैं और कंट्रोल पैनल पे आने के बाद हम एडमिनिस्ट्रेटिव टूल्स जो है हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद ये देखिए हमारा सर्विसेज यहाँ पर लिखा हुआ है, सर्विसेज पे हम क्लिक करते हैं। सर्विसेज क्लिक करने के बाद में ये आप देख सकते हैं यहाँ पर हम नीचे आ जाते हैं। नीचे आने के बाद ये देखिए Windows update आ चुका है। ये देखिए हमारा Windows update जो है ये मैंने ऑलरेडी इसे डिसेबल किया हुआ है। आपका या तो ऑटोमेटिक होगा या आपका मैनुअल होगा। अगर आपको ऑफ करना है तो आप सिंपली इसे डिसेबल पे जाएं और यहाँ पर stop होगा। ये डिसेबल करने के बाद में आप सिंपली अप्लाई कर दें। अप्लाई करने के बाद ओके कर दीजिएगा दोस्तों, आपका window जो है update डिसेबल हो जाएगा। ये देखिए मेरा डिसेबल है। और एक तरीका है दोस्तों, तरीका हम सिंपली यहाँ पर सर्च करेंगे सर्विसेज। ये देखिए हमने सर्च किया सर्विसेज और ये देखिए सर्विसेज आ चुका है हमारा। तो यहाँ पर हम नीचे आ जाते हैं। नीचे आने के बाद ये देखिए Windows update हमने डिसेबल अभी कर चुका है, तो ये डिसेबल ही है, हम सिंपली ओके कर देते हैं। तो दोस्तों ये आपने देखा कि हम अपने window के update को कैसे ऑफ़ किया है। तो इस तरह से आप भी अपने window के update को ऑफ़ कर सकते हैं। और आपको video कैसा लगा दोस्तों हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और video को like share and subscribe ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। चैनल को subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.